दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएं कुछ खतरनाक और सबसे सुन्दर जानवर जिनें देखकर आपके मुँसे सिर्फ एक ही वर्ड निकलेगा ओ माइगाड दोस्तो वीडियो को बिन स्किप किये इंड तक देखते रहें और अगर चैनल पर पहली बार आएं हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें आकि आपको हमारी हरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके शुरू करते हैं ग्रीन हैडर टैनगर यह एक बहुत ही खुबसूरत और चमकीले कलर्स का बर्ड होता है दक्षनी पूर्वी ब्राजिल के अंटार्टिक वन में और उत्तरपूर्वी अर्जंटीना में पाया जाने वाला यह सबसे खुबसूरत बर्ड है इसका सिर्फ हरे या नीले रंग का होता है इसकी पीठ काड़े रंग की और उश नरंगी होती है यह आस्टन 18 ग्राम का हो सकता है या आप ऐसे पंचियों को देखना चाहते हैं तो हमें केमेंटे में जुरूर बताइएगा औस्टल पीकॉक स्पाइडर मेर्टर स्पीसिस में से आती है यह एक अस्ट्रेलिया इपर जाती है यह अस्ट्रेलिया के रेद के टीलों की पंसपतियों में पाई जाती है इसके पीड़ पर मॉर के पांकों की तरह पंक होते हैं इसी कार्ण इसे peacock spider कहा जाता है यह पांक चमकीले और नरंग की रंग के होते हैं जो इसे बाकी मकडियों से काफी अलग और खूबसुरत बनाते हैं अगर आपने ऐसी मकडी पहले कभी देखी है हमें कमेंट करके जुरूर ताइएगा Flower Praying Mantis Flower Mantis अलग अलग रंगों के हो सकते हैं जो अपने शिकार के लिए वैसे ही बन जाते हैं जैसे वैब फूल में बैठे हो जाने की वैब बिल्कुल फूल जैसे बन जाते हैं क्योंकि यह दोनों एक जैसे ही दिखाई देते हैं The Jewel Beatles Jewel Beatles दुनिया में अपने रंगों के कारण काफी खूबसूरत एनिमल्स की श्रेनी में आते हैं इनके चमकीले रंग इन्हें दूसरे कीडे मकौडों से काफी लग बनाते हैं अब तक इनकी 1575 परजातियां पाई गई हैं Jewel Beatles सबसे खूबसूरत होते हैं और यह लगबग पूरी दुनिया में देखे जा सकते हैं प्रवाने समय में इनका यूज सिजावट के लिए किया जाता था The Man of War The Man of War एक जैलफिश होती है जो इतनी लंबी होती है कि आपने कभी नहीं सोचा होगा इसकी नबाई 150 स्टीट तक हो सकती है लेकिन आस्तन यह 30 स्टीट तक ही देखी गई हैं यह बहुत ही खूबसूरत और ठीके नीले कलर की होती है यह बैंगनी नीले कलर की भी हो सकती है ये बहुत जहरीली होती है ये जातर गर्म पानी में पाई जाती है पिंक डॉल्फिन डॉल्फिन एक बहुत ही खूबसूरत और सामज़दार मशली होती है इसका चेहरा हमेशा समाईली नजर आता है इन्होंने कई बार समुंदर में लोगों की जाने भी बचाई है इनकी अलग अलग जगाओं पर अलग अलग परजातियां बाई जाती है ये पिंक डॉल्फिन साबसे खूबसूरत मशली जो आज तक हमें मिली है ये मीठे पानी में रहती है और दूसरी डॉल्फिन से काफी खतरनाक होती है ये अपनी खूबसूरती का परदशन करते हुए हर स्किल को काफी इजी से सीख लेती है ये मौथ एक ऐसा जानवर है जो जंगलों में पाये जाता है ये एशिया के जंगलों में पाये जाता है ये काफी बड़े और खूबसूरत होते हैं लेकिन इनकी उमर सिर्फ दो या एक दिन होती है इनके पंक इनके श्रीज से काफी बड़े होते हैं ये दूसरे जिवों की तरह मूँ नहीं खोल सकते क्योंकि इनके मूँ नहीं होता है इमल मौत मेल मौत से काफी बड़ी होती हैं अंडे देने के बाद अपनी डेथ का इंतजार करते रहते हैं दा ब्ल्यू ड्रेगन वाटर ड्रेगन असल में सलग होते हैं यह पानी तरहों में हवाओं की तरह तैरते रहते हैं लग-लग रंगों से अपनी खुबसूरुती का प्रदर्शन करते हुए या समुंदर के शिकारियों को शलावा देते हैं इन में पिल्यू ड्रैगन सबसे खुशुरत होता है इसके पानी में ते हरने वाले पंक भुहती खुशुरत और नकिले होते हैं जो उसे खतरनाक और ड्रावना बनाते हैं अलाको यह इतने ड्रावने नहीं होते दा ब्लैक और वाइड लेपड पाइफन लेपड पाइफन जंगलों में पाई जाने वाले साफ से खुबसूरत और खतरनाक साप हैं इन सापों के लबाई शेय से 9 फीट हो सकती है इनका अकार और साइज इनकी अलग अलग परजातियों पर डिपारिंट करता है इस वक्त इनकी 6 परजातियां है यह दुनिया के साफ से खुबसूरत सापों में से एक हैं एक सफेल साफ इनकी परजाती का जो बहुत ही खुबसूरत होता है इंडियन बुल फ्रॉग इंडियन बुल फ्रॉग इंडिया, पाकिस्तान, निपाल, बांगरादेश और अफगानिस्तान में पाई जाने वाले फ्रॉग की एक बहुत ही खुबसूरत पर जाती है इसके अलावा यह श्री लंका और मियमार में भी पाई जाते हैं यह फ्रॉग मीठे पानी में रहना पसंद करते हैं अलावकि यह जातर पानी में नहीं रहते यह अपना जातर समय आसपास की जाडियों में हेल कुद कर बिताते हैं यह फ्रॉग, कीडे, चुंदर, केंचुए, शोटे सांप और शोटे पक्ष्चियों को अपना शिकार बनाते हैं यह दुनिया के सबसे खुबसूरत मेंड़कों में से एक हैं आप इने देखेंगे तो इनकी खुबसूरतिक के काईल हो जाएंगे हलाकि यह बहुत खतरनाक भी होते हैं यह जहरीले होते हैं तो दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमें किमेंट करके जुरूर ताइएगा ताकि हम आपके लिए ऐसे और वीडियो सला सकें अगर आपने हमारी चैनल को सस्क्राइब ने गी है तो जादी से सिस्क्राइब बटन दबा कर सिस्क्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके